Hello everyone, welcome back to my channel Saaima Aziz की तरफ से आप सभी को सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आज इस वीडियो में हम चलेंगे finland के एक बहुत बड़े Indian event में जिसका नाम है India day. India day एक इवेंट ही नहीं है, ये एक इमोशन है उन सारे इंडियंस के लिए जो finland में रहते हैं। तो चलिए हम देखते हैं India day को हम कैसे सेलिब्रेट करते हैं, कितना एंजॉय करते हैं। आप भी ज़रूर एंजॉय करेंगे। India day event के बारे में अगर मैं ये कहूँ कि ये एक मेला है, इंडियन मेला जो finland में लगता है, तो शायद मेरा कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि एक बड़े से ग्राउंड में ये इवेंट होता है और इतने सारे इंडियंस लोग आते हैं, स्टॉल्स लगते हैं, food stall, non food stall, Indian खाना, इंडियन कपड़े, इतने सारे इंडियन लोग, तो बिल्कुल ना मेले जैसा फील आता है। यहाँ पे ये स्टॉल सेटअप हो रहा है। अभी मैं इस इवेंट पे थोड़ा पहले आ गई थी क्योंकि मैंने India day event में मार्केटिंग टीम में एज अ वॉलंटियर काम किया था, तो मुझे थोड़ा पहले आना था। क्यों ये आगे मैं आपको बताऊंगी। ये जो आप स्टॉल्स देख रहे हैं, इनमें मैक्सिमम फूड स्टॉल सेटअप किया था इंडियन एसोसिएशंस ने। finland में 16 टू 17 इंडियन एसोसिएशंस हैं, उन्होंने अपना फूड स्टॉल सेटअप किया था। कुछ इंडियन रेस्टोरेंट्स के भी थे फूड स्टॉल। कुछ लेडीज़ हैं जो अपना होम किचन चलाती हैं, उन्होंने अपना फूड स्टॉल लगाया था। इंडियन कपड़ों के स्टॉल्स थे, जो यहाँ पे इंडियन शॉप हैं, उन्होंने अपना स्टॉल लगाया था। Indian jewellery, accessories, home decor items, बच्चों के लिए बहुत सारी एंटरटेनमेंट की चीज़ें जो मैं आपको उस स्टॉल पे भी लेके चलूँगी। यहाँ पे अराउंड 40 टू 45 स्टॉल्स थे। अब हम चलते हैं किड्स परेड की तरफ। इस बार India day में बच्चों ने भी पार्टिसिपेट किया था। परेड हुई थी बच्चों की, जिसमें बच्चे छोटे-छोटे फ्रीडम फाइटर बने थे और कुछ बच्चों ने अपने स्टेट के ट्रेडिशनल आउटफिट पहने थे, अपने स्टेट को रिप्रेजेंट किया था। बच्चे एंट्रेंस गेट से परेड करते हुए स्टेज तक जा रहे थे और बैकग्राउंड में पैट्रियोटिक सॉन्ग प्ले हो रहा था। सॉन्ग मैंने म्यूट कर दिया है कॉपीराइट क्लेम की वजह से। बहुत ही ब्यूटीफुल मोमेंट था ये। बच्चे जा रहे हैं अब स्टेज की तरफ, जहाँ पे कैंडल लाइट सेरेमनी होगी। स्टेज पे हैं हमारे एम्बेसडर सर श्री रवीश कुमार जी अपने चीफ गेस्ट के साथ, जहाँ पे ये सेरेमनी स्टार्ट हो रही है, कैंडल लाइट सेरेमनी। इसके बाद छोटे बच्चों को परेड ख़त्म होने के बाद उनको गुडी बैग भी दिए गए। आप देख सकते हैं ये हमारी रानी लक्ष्मीबाई हैं, हमारे छोटे से गांधी जी हैं, सब अपने गुडी बैग्स कलेक्ट कर रहे हैं। इस परेड में आयत ने भी पार्टिसिपेट किया था और वो बनी थी मेरी छोटी सी बेगम हज़रत महल। ये आप देख सकते हैं क्यूट सी आयत।
आपने देखा इंडियन ही नहीं फिनिश लोग भी इस इवेंट में पार्टिसिपेट करते हैं। सामने फिनिश लेडीज़ हैं जो लावनी परफॉर्म कर रही हैं और कितना ब्यूटीफुली परफॉर्मेंस दे रही हैं ये। यहाँ पे जितनी भी परफॉर्मेंसेस थी वो एक से बढ़कर एक थी। कॉपीराइट क्लेम की वजह से मैंने जो म्यूज़िक है वो म्यूट कर रखा है, बट आप शॉर्ट्स वीडियो में, मेरे शॉर्ट्स वीडियो में जाकर आप ये सारी परफॉर्मेंसेस देख सकते हैं। मैंने वहाँ पे क्लिप्स अपलोड की हैं। ये जो इवेंट था वो सुबह दस बजे से शाम पाँच बजे तक चला था, तो इतना लंबा मैं कवर तो नहीं कर सकती थी। छोटी-छोटी जो झलकियाँ हैं वहाँ पे क्या-क्या हुआ ये सब मैं आपको दिखा सकती हूँ। तो परफॉर्मेंसेस के अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें थी वहाँ पे करने के लिए, तो चलिए हम उधर चलते हैं। वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने कहा था कि वेन्यू पे मैं थोड़ा पहले आ गई थी और उसका रीज़न है ये बिहार झारखंड परिषद finland का फूड स्टॉल। मैं बिहार से हूँ और बिहार एसोसिएशन में मेंबर हूँ, तो एज अ वॉलंटियर मैंने इनके साथ काम किया, फूड मेकिंग में, स्टॉल डेकोरेशन में और भी बहुत कुछ मैंने इनके इनका साथ दिया, इनके साथ काम किया। बहुत ही अमेजिंग एक्सपीरियंस था ये भी मेरा India day की टीम के साथ और बीजेपीएफ बिहार झारखंड परिषद finland की टीम के साथ बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा। ये देखिए मैं यहाँ पे पानी पूरी बेच रही हूँ। मुझे लगता है लाइफ में मैंने कुछ नहीं किया तो पानी पूरी तो बेच ही लूँगी। बट जोक्स अपार्ट, यहाँ पे जो इस स्टॉल का जो खाना था, बिहारी स्टॉल है, तो आप गेस कर सकते हैं कि क्या एक डिश है, कौन सी एक ऐसी डिश है जो कि ज़रूर रही होगी। यस यू आर राइट, और वो है लिट्टी चोखा। हमारे जो स्टॉल है उसका मेन मेन्यू था लिट्टी चोखा, मालपुआ, दाल पूरी, आलू की सब्ज़ी और खीर। स्टार्टर में हमने ये पानी पूरी, स्पाइसी चटपटी पानी पूरी, घुगनी चाट और ड्रिंक में सत्तू शरबत और मैंगो लस्सी, ये सारी चीज़ें हमने रखी थी। बहुत मज़ा आया हमें, हमारे सारे मेंबर्स आप देख सकते हैं टीम मेंबर्स हैं। एम्बेसडर सर भी आए थे हमारे स्टॉल पे, आप देख सकते हैं सर हैं, मैम हैं, उन्होंने लिट्टी चोखा का आनंद उठाया। नो डाउट बहुत टेस्टी बना था। और मैंने ना एक इन दीदी की एक वीडियो मैंने छोटी सी क्लिप ली थी, क्योंकि ये सत्तू शरबत पीने आई थी हमारे स्टॉल पे और इन्होंने बहुत इन्जॉय किया, उनको बहुत मज़ा आया। तो ये था मेरे बिज़ी रहने का रीज़न। ग्राउंड के बीच में ये आप देख रहे हैं एक बड़ी सी स्क्रीन भी लगी थी, तो मैं अपने स्टॉल से इसी स्क्रीन के थ्रू परफॉर्मेंसेस देख पा रही थी, क्योंकि मैं जाके जो सामने ये स्टेज है वहाँ पे नहीं जा सकती थी। तो मैंने जो भी परफॉर्मेंस थोड़ी बहुत देखी, जब मुझे टाइम मिला तो मैंने स्टॉल से ही देखी।
इस बार India day पे ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा फ़ोटो बूथ भी था। सामने से ये और भी खूबसूरत लग रहा था देखने में, लोगों को भी काफ़ी पसंद आया ये फ़ोटो बूथ। आप देख सकते हैं लाइन लगी हुई थी यहाँ पे लोगों की फ़ोटो क्लिक कराने के लिए। मुझे भी काफ़ी देर वेट करना पड़ा फैमिली फ़ोटो के लिए। चलिए मैं आपको अपनी India day की हार्ड वर्किंग मार्केटिंग टीम से मिलाती हूँ। ये है हमारी टीम। कुछ लोग मिसिंग है क्योंकि वो थोड़ा लेट आए थे तो हम उनके साथ पिक नहीं ले पाए। फूड स्टॉल्स के अलावा भी यहाँ पे कुछ स्टॉल्स थे, जैसे ये टीसीएस का स्टॉल है। एक TCS is one of the sponsor of India Day और हर साल टीसीएस की तरफ से फ्री में फेस पेंटिंग और हैंड पेंटिंग ऑर्गेनाइज़ की जाती है। अरहमा ने अपने हाथों पे एक कुछ कार्टून कैरेक्टर पेंट करवाया है। आयत अभी लाइन में लगी है। इसके अलावा बच्चों के लिए ज्वेलरी मेकिंग का भी एक स्टॉल था फ्री में। यहाँ पे कुछ बीड्स रखे थे लेटर्स वाले और बच्चे आके अपनी पसंद के कुछ ज्वेलरी बना रहे थे, लाइक ब्रेसलेट या नेक पीस जो भी। आयत ने भी एक ज्वेलरी बनाई, एक ब्रेसलेट बनाया अपने नाम का, आप देख सकते हैं। और आयत ने फेस पे पेंटिंग भी कराई थी। तो ये सब फ्री में था बच्चों के एंटरटेनमेंट के लिए और उन्हें बिज़ी रखने के लिए, इंगेजमेंट के लिए। यहाँ पे एक मेहंदी स्टॉल भी था। यहाँ पे ये मेरी आयत की एक फ्रेंड है, उसने मेहंदी लगाई। आप देख सकते हैं कितनी ब्यूटीफुल मेहंदी है। ये मेहंदी दो या तीन यूरो में ये मेहंदी लगा रहे थे। बच्चों के लिए एक स्टोरी टेलिंग स्टॉल भी था जहाँ पे बच्चे आके स्टोरी एक दूसरे को सुना सकते थे। एक लेडी थी जो उस बच्चों को स्टोरी सुना रही थी। तो ऐसे बहुत सारे स्टॉल्स थे बच्चों के एंगेजमेंट के लिए भी। आप देख सकते हैं यहाँ पे इंडियन क्लोथ्स और होम डेकोर आइटम्स, इन सारी चीज़ों के भी स्टॉल्स लगे हैं। तो बहुत ही अच्छा ये माहौल होता है यहाँ का, बहुत ही खूबसूरत सा नज़ारा होता है क्योंकि इतने इंडियंस एक साथ finland में ये रेयर सीन है जो आपको देखने को मिलता है कि इतने सारे इंडियंस एक साथ होते हैं और ये सिर्फ India day पे पॉसिबल हो सकता है। यहाँ पे हो रहा है खूबसूरत सा फैशन शो जहाँ पे हमारी ब्यूटीफुल लेडीज़ इंडियन अटायर को फ्लॉन्ट कर रही हैं। आप देख सकते हैं ये बहुत ही खूबसूरत शो था। गाना भी बहुत सूदिंग सा प्ले हो रहा था, बट अगेन कॉपीराइट क्लेम की वजह से मैंने म्यूट किया हुआ है, सॉरी फॉर that. But बहुत ही खूबसूरत था। A big shout out for this beautiful ladies, for this beautiful fashion show, amazing fashion show I must say. मैं thank you बोलना चाहूँगी India day की ऑर्गेनाइजिंग टीम को। Thank you so much इतनी खूबसूरत से इवेंट के लिए। And thank you to Indian embassy in Finland जिन्होंने इतना खूबसूरत सा इवेंट ऑर्गेनाइज़ किया, इतना खूबसूरत सा दिन दिया हम इंडियंस को finland में। Thanks a lot. और हाँ, ये तो मैं बताना ही भूल गई, ये इवेंट अगस्त में होता है आफ्टर इंडिपेंडेंस डे। इस साल ये 20 अगस्त को हुआ था हेलसिंकी में। एवरी ईयर ये हेलसिंकी में ही होता है। मुझे इस इवेंट का बेस्ट पार्ट लगता है फूड स्टॉल्स। आप देख सकते हैं कितने सारे खाने के आइटम हैं जो आपको finland में बहुत <laughs> कम देखने को मिलते हैं और प्राइस भी बहुत ही रीजनेबल सा होता है।
ये है इस इवेंट की लास्ट परफॉर्मेंस। भांगड़ा नृत्यम ग्रुप ने ये परफॉर्मेंस दिया था। बहुत ही खूबसूरत सी परफॉर्मेंस थी, भांगड़ा और भरतनाट्यम एक साथ। इसकी इस डांस परफॉर्मेंस की छोटी सी क्लिप आप मेरे शॉर्ट्स वीडियो में देख सकते हैं, मैंने डाली है। इस लास्ट परफॉर्मेंस के बाद ये इवेंट ख़त्म होता है विथ डीजे साहिल। कोई भी इवेंट हो finland में, Indian event, और वहाँ पे डीजे साहिल ना हो, ये तो हो ही नहीं सकता है। तो आप देख सकते हैं डीजे साहिल की बीट पे सारे इंडियंस, सारे ऑडियंस जो हैं वो कैसे इंजॉय कर रहे हैं और डांस कर रहे हैं। तो ये थी India day की थोड़ी सी खूबसूरत यादें जो मैंने आपके साथ शेयर की। इस पाँच छः घंटे के इवेंट को मैंने दस मिनट में कवर करने की कोशिश की है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ इंशाल्लाह एक नए वीडियो के साथ। मीनवाइल अपना ख्याल रखें, खुश रहें। बाय।